प्रेमित्रो आप सभी को मेरा नमस्कार धन्वान कौन नहीं बनना मांगता है धन्वान मैं भी बनना मांगता हूँ शायद आप भी धन्वान बनना मांगते हैं हम सबों को पैसों के बहुत जरुरत होती है और पैसा हमारे जीवन चरिये में एक लेन देन का कारी करता है वो को कोईन के रूप में हो या पेपर के रूप में हो पैसा हमारे लिए बहुत जरूरी है खाने के लिए हमें पैसा चाहिए कपड़ों के लिए पैसा चाहिए घर के लिए पैसा चाहिए हर चीज के लिए पैसा चाहिए अगर आपको ट्रेन में जाना है तो पैसा चाहिए बस में गरीब व्यक्ति हैं जो शायद पैसा उनके पास ना होने के कारण से कई चीज़ों सिवे अभाव में रहते हैं उनके पास शायद अच्छा खाना ना हो अच्छे कपड़े ना हो खैर परमेश्वन ने हमें आशिशित किया उसका धन्यवाद हो लेकिन कभी कभी क्या होता है कि जो जादा धन्वान बनना मांगते हैं वो कभी कभी धन्वान बनते बनते मुर्ख भी बन जाते हैं और इसी बात को ध्यान में रखते हुए प्रभू परमेश्वन ने एक बहुत अच्छा द्रिश्टान दिया जो मैं आपके सामने पढ़ने की कोशिश करूँगा ये पाय ले उसने उनसे कहा हे मनुष्य किसने तुम्हे तुम्हारा न्याई या बाटने वाला न्युक्त किया है और उसने उससे कहा चौकस रहो और हर प्रकार के लोब से अपने आपको बचाए रखो क्योंकि किसी का जीवन उसकी धन संपती की बहुतायत से नहीं होता फिर से मैं किसी धन्वान की भूमी में बड़ी उपज होई तब वह अपनी मन में यह विचार करने लगा मैं क्या करूं क्योंकि मेरे यहां जगह नहीं है अपनी उपज इत्यादी रखूं और उसने कहा मैं यह करूंगा अपनी बखारियां तोड़कर उन्हें बड़ी बनाऊंगा और वहां अपना सब अन और संपती रखूंगा और अपने प्राण से कहूंगा कि मेरे प्राण तेरे पास बहुत वर्ष्णों के लिए संपती है चैन कर खापी सुक से रहे परंतु परमेश्वर ने उससे कहा हे मुर्ख इसी राध तेरा प्राण तुससे लिया जाएगा तब जो तुने खटा किया वो किसका होगा ऐसा ही वो मनुष्य है जो अपने लिए धन तो बटोरता है परंतु परमेश्वर की दृष्टी में धनी नहीं है मेरे मित्रो जैसे मैंने कहा पैसा बहुत जरूरी है अब सबों को पैसों की जरूरत पढ़ती है लेकिन जादा पैसा बटोरना और उसी पर ध्यान देना ये शायद मुर्खता वाली बात होगी परमेश्वर ने कहा है अपने वच्चन में कि हम अपना जितना भी काम कर सकते हैं हमें उन्हें करना है और परमेश्वर उस पर क्या देगा आशिस देगा हमारे जीवनों में हमारी जरूरतों को पूरा करेगा एक और जगा पर परमेश्वर के वच्चन में जो लिखा हुआ मैं आपके सामने पढ़ूंगा कि याकूब की पत्री और उसका पांचवा अध्या है और पहले पज से हे धनवानों सुन तो लो तु अपने आने वाले क्लेशों पर चिल्ला चिल्ला कर रो तुमारा धन बिगड़ गया है और तुमारे वस्तनों में कीड़े खा गए है तुमारे सोने चांदी में काई लग गई है और वह काई तुम पर गवाई देगी और आग के समान तुमारा मास खा लेगी तुम तो अंतिम युग में भी धन बटोरा है तो हम देखते हैं यहाँ पर कि धन बटोरना और उसी पर निर्भर रहना यह ज़्यादा बधी मता की बाद नहीं है मेरे दोस्तों और परमेशर के बचन में एक बात और लिखी है कि हम ज़्यादा जब धनी कटा करते हैं तो कई समस्या आती है बाइबिल में लिखा हुआ है कि पैसों का प्रेम सब बुराईयों की जड़ है तो आप सोच रहोंगे भाई आप पैसों के पीछे धन के पीछे ऐसे कैसे पढ़ गया मैं इसलिए पढ़ाओ मेरे दोस्तों क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि हम धनी को अपना सब कुछ गुरू मानते हैं अपना भगवान मानते हैं अपना परमेश्वर मानते हैं अपना खुदा मानते हैं और एक बार अगर पैसा जब आ जाता है तो हम उसी पर निर्भर रहते हैं और बाईव में क्या लिखाओ है मेरे दोस्तों धन जो है वो कभी कभी हमारे लिए एक परिशानी का कारण बन सकती स्ट्रेस हमारे जीवने में तनाओं का कारण आ सकता है और ये बहुत जरूरी है कि हम इसको अच्छी तरह से समझे मैं ऐसे कई धनवानों को जानता हूं जिनके पास पैसा है, संपती है तिन-चार गाड़ियां हैं, बड़े-बड़े मकान हैं मतलब सब कुछ जो उनका दिल चाहता है, सब उनके पास है लेकिन खुश नहीं है लेकिन खुश नहीं है ऐसे कई सितारे बॉंबे में जो थे जिनके पास पैसा था शोहरत था, सब कुछ था लेकिन उनके अपने आत्म हत्या कर ली क्यों? क्योंकि उनके पास शान्ती नहीं थी मैंनी वर्णाओ की धन के होने से शान्ती चली जाएगी लेकिन अगर उसी को हम अपना प्रभु माने और उसी पर हम ध्यान रखे जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है परमेश्वर के वच्चन में क्योंकि किसी का जीवन उसकी संपती के बहुतायच से नहीं होता है संपती क्या है? यह कीड़ा है कीड़ा खा जाएगी और पत्ते रह जाएगे ऐसी मुझे याद एक समय की बाद है कि मैंने अपना कुछ पैसा पेपर वाला पैसा मेरे क्यान में 20 या 50 रुपए एक अपने कबड में रखा और एक साल के बाद मैं अचानक से उसको खोला जब मैंने उस कबड को खोला तो पता पड़ा जो पैसा मैंने रखा था वो पूरा जो क्या बोलते हैं वाइट एंट वो खा लिया अब वो पैसा कोई काम का नहीं उसके दो तीन टुकुडे हो गए कोई काम का नहीं पहले वो काम का था अब कोई काम का नहीं इसी प्रकार मेरे दोस्तों इन पैसों में काई लग जाती है इन पैसों को कीड़ा खा सकता है हमारे पास इतना पैसा होना चाहिए जिससे की हम अपने जरूरत चीजों को पूरा कर सके लेकिन ज्यादा पैसा रहना भी हमारे लिए बड़ा घा तक हो सकता है लिखा हुआ है परमेशर के वच्चन में बहुत साफ रिती से कि हम जो पैसा है धान है उस पर अपना भरोसा ना रखें क्योंकि किसी ने कहा है पैसा क्या है हाथ का महल है आया और निकल गया आया और निकल गया लेकिन साब जिन्दगी का क्या होगा जिन्दगी जीवन जो परमेशर आपको और मुझको देता है एक बार हमारे जीवनों में आता है अब यहाँ पर जो हम देखते हैं इस व्यक्ति ने धन्वान व्यक्ति ने क्या किया अरे साब खुब पैसा जमा किया उसकी खुब खेती बारी हो गई बहुत अच्छा है मतब अपने मन में सोच रहा था कि वा वा बस अब मज़ा करो पैसा बहुत है उपज बहुत है खेती बहुत होई और मज़ा ही मज़ा करो चैन से खा पी और अराम से रहे पी छे से एक आवाज आती है अरे साब ओ धन्वान मुर्ख तेरा आज अगर जीवन ले लिया जाए तो ये सब किसका होगा किसका धन होगा किसकी उपज होगी वो इस दुन्या में सब कुछ छोड़ करके चला जाएगा सब कुछ यहां तक क अपना शरीर का एक भाग भी ने ले जा सकता ओपर परमिश्वर के पास जी हां सब कुछ यहां छोड़ जाएगा तो क्यों हम उस धन्पर विश्वास करें जो खतम होने वाला है जो खतम होता है हम उतना ही धन इस्तमाल करें जोटना हमें जुरत पढ़ता है यहां पर एक से एक चीज़े अपने घर में जमा कर लो, अच्छे से अच्छा बंगलाई, नौकर, चाकर, बाग, बगीचा, अरे साब, यदि तु सारे जगत को प्रात करे और अपने प्राण की हाने उठाए, तो उसे क्या लगा, उस वक्ती को क्या लग होगा, वही हो गया, धनी तो ह लेकिन वो धन जो है न, भो मुर्खता बन गया, उसके लिए प्रमेश्वर के बच्छन में क्या लिखा है, कि अपना जो धन है, वो सुर्ग में खटा करो, तभी आप सही रोप से धनी हो सकते हैं, मैं अभी बताऊंगा, कि हम स्वर्ग में कैसे अपना धनी खटा कर सकते है फिर हम देखते हैं यहाँ पर बीस्वा पद में परंतु परमेश्वर ने उसे कहा हे मुर्ख इसी रात यदि तेरा प्रांट तुसे ले लिया जाए तो जो कुछ तुने खटा किया वो किसका होगा क्या है कोई जवाब आप जो सुन रहे हैं मेरे वचनों को परमेश्वर के वचन को क्या आपका भरोसा आपका विश्वास आपका फेट क्या सिर्फ धन पर है याद रखिए वो धन गाया हो जाएगा मेरे दोस्तों है बहुत हम लोग कभी कभी धन कमाने के पीछे इतना भागते हैं इतना भागते हैं कि भागते भागते बुड़े हो जाते हैं लेकिन हम उस धन को इस्तमाल नहीं कर पाते हैं अरे साब इतनी अशांती उससे आती हैं और स्ट्रेस होता है हमारे जीवनों में तनाव पैदा होता है ये क्या है मेरे दोस्तों फरमेश्वर के बच्चन में लिखा हुआ है कि तुम जो कुछ भी अगर तुम धनी बनना मांगते हो तो आत्मिक रूप से धनी बनिये आरतिक रूप से धनी बनने से कोई फायदा ने क्यों? क्योंकि ये धन थोड़े समय का है च्छाया के समान है आज है कल चला जाएगा और उसका हम इस्तपाल नहीं कर पाएंगे फिर 21 पद में क्या लिखावा है? ऐसा ही ये मनुष्य भी है जो अपने लिए धन तो बटोरता है परन्तु परमेश्वर की दृष्टी में धनी नहीं है वो परमेश्वर की दृष्टी में धनी नहीं है हम मेंसे कई लोग ऐसे होते हैं मैंने देखा कई लोगों को पहले तो बहुत अच्छे होते बहुत पैसा जब उनके पास ज़्यादा नहीं होता बड़े खुश रहते हैं उनके जीवन में शायद थोड़ा सा वो रहता है कि अरे काश हमारे पास यह होता वो होता तो अच्छा होता लेकिन जब जैसा ही धन उनके पास आने लगता है तो साब प्रात्मिक्ता बदल जाती है परमेश्वर खिड़की से बाहर कर देते हैं अपने जीवन से बाहर कर देते हैं और परमेश्वर के वच्चन पर ध्यान नहीं देते जैसे पहले देते थे अब तो पैसा आ गया ना पैसा जब आ जाता है तो उस पैसों के नशे में अरे साब भाई भाई को भूल जाता है और बेटा माब आपको भूल जाता पैसों के लिए जी हाँ जब पैसा बहुत होता है तो मुर्खता भी बहुत बढ़ती है दुष्टता भी आती है और स्ट्रेस भी बन जाता है मेरे दोस्तों मेरे मित्रों मैंनी बोलना हूँ की पैसा जरूरी नहीं बहुत जरूरी है, मुझे भी पैसों की जरूरत पढ़ती है, हम देखते हैं मेरे दोस्तों, कि हम जो पैसा हमारे पास आता है, धन आता है, उसका हम सही उपयोग कर सके, परमेश्वर की भेमान के लिए, मैंने देखा है कि कई लोग पैसा कमाने के लिए दूर दूर जाते हैं कहां कौन सा परिवार यार सब भूल जाते हैं पैसों के प्रेम पैसा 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 और क्या होता है धीरे धीरे वो परिवार बिखरता चला जाता है बच्चे कहीं और जा रहे पत्नी कहीं और जा रहे पती कहीं और जा रहे चर्ज का कोई हालत का सवाल नहीं है साब क्योंकि पैसा बन गया ना परमेश्वर अब तो अब तो वही है लेकिन वो भूल जाते हैं कि वो मुर्ख धनी व्यक्ति हैं जो अपने आपको पैसो के नशे में चूर हो करके दूसरों को मनुष्व भी नहीं समझते हैं मेरे दोस्तों मेरे मित्रों परमेश्वर का वच्चन बिलकुल साफ है बिलकुल क्लियर है तो अब मैं आप से बात करूंगा कि कैसे हम धनी बन सकते हैं परमेश्वर की दृष्टी में आपको और मुझको परमेश्वर की दृष्टी में धनी बनना है ये कुछ बाते बताना मांगता है पहले तो आप जो भी पैसा आपके पास धन है जो भी है चाहे बहुत हो कम हो जैसा भी हो आप धन्यवाद दीजे प्रभू को प्रभू ये मैं तेरे अनुगरा से ध्यान करना ये गलत होगा ये आपकी प्रात्मिक्ता गलत हो जाएगी तो धन्यवाद दीजे प्रभू को कि प्रभू ये पैसा है जो तेरी महमा के लिए इस्तमाल करें पहली बात आप दुसरे जो जहां पर जरुरत पड़ती है चीजों की हमारे मसी भाई बहन है कितने ऐसे जिनके पास चर्श में आते हैं जिनके पास पैसा नहीं है जो बिचारे किसी तरह से उनके पास काम नहीं हुआ तो पैसा नहीं है छोटा सा घर होगा क्या आप उनको अपनी तरफ से पास्टर के दौरा वो पैसा बोलें कि भाई साब आप ये पैसा उस गरीब भाई बहन को दीजिए जिनको जरूरत है आप क्या करेंगे इन पैसों का क्या करेंगे अरे साब बाढ़िए प्रमेशूर के काम के लीए लाइए अपने पास्टर को सपोर्ट करिए आपको मालूम है आज कल पास्टर साब की क्या तनका होती हारली बहुत कम तो आज अपने पैसों से अपने पास्टर की भी साहता करें उनकी भी जरुत पड़ती है उनके परिवार के लोग उनके बच्चों के फीस है पैसे की जरुत पड़ती है तो आप एक काम कर सकते हैं आप पास्टर की भी इसमें सेवा कर सकते हैं फिर आप जाकर के जो जरुत मन बच्चे हैं जो इधर उधर फिरते हैं या कोई ऐसा पैसे को अच्छी तरसे इस्तमाल कर सकें जहां जरूरत मन्द है बिमार है आपके चर्श में कोई बिमार है आप मेडिकल बिल नहीं दे सकते हैं आप जाकर कोई को दे सकते हैं तो इस तरसे आप अपना धन परमेश्वर की काम के लिए जब लाएंगे तो आप अपना धन का जो है भाग वो स्वर्ग में खटा करेंगे और इश्वमसी ने क्या कहा जो अपना धन यहाँ खटा करता है वो मुर्ख है लेकिन जो अपना धन स्वर्ग में खटा करता है परमेश्वर उसे बहुत आशिश देगा धनी होना परमेश्वर की दृष्टी में ये बहुत महान बात है आज हम दो लेसन को सीखते हैं पहला ये कि दो पार्ट हम सीखते हैं पहला बात ये है कि हम धन पर विश्वास न करें संपती, दौलत, पैसा उस पर विश्वास न करें और यदि परमेश्वर ने आपको दन, दौलत, पैसा दिया है तो उसका सही इस्तमाल करें परमेश्वर की कारी के लिए चर्च के लिए, कलीसिया के लिए गरीबों के लिए, अस्पताल में मेटिकल बिल्स के लिए, इधर उधर जहां साइता आप कर सकते हैं उनके लिए करें लेकिन अगर आपने प्रभू इश्य मसी को अभी तक ग्रहन नहीं किया है और आप धन्वान है तो सहाब ये पैसा आपको स्वर्ग नहीं ले जाएगा मैं सही बता रहा हूँ ये पैसा आपको स्वर्ग नहीं ले जागा मैं एक ऐसे बाप का बेटा हूँ जिसके पास पैसों की कमी नहीं है उसके लिए पैसा पानी था लेकिन आज तक मैंने उसको इस्तमाल नहीं किया क्योंकि परमिश्वर ने मेरी बुलाहट किया और कहा कि मेरे पीछे हो लो और आज मैं प्रभू की सेवा कर रहा हूँ जितना भी हो सकता है मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मैं बहुत भारी परमिश्वर की सेवा कर रहा हूँ लेकिन कर रहा हूँ तो यदि आपने अभी तक प्रभुईश्य मसी को ग्रहन नहीं किया है तो पहले तो आप अपने जीवन में प्रभुईश्य मसी को ग्रहन करें, वो सबसे बड़ा धनी व्यक्ति है जो अपना जीवन प्रभुईश्य मसी को दे चुका है जी हाँ, और कैसे देना है प्रार्तना काने प्रभू मैं तुझको अपने जीवन में ग्रहन करता हूँ करती हूँ मेरे जीवन में आ मुझे अपना बेटा बना बेटी बना मेरे पापो को शमा कर अपने लहू में अपने खून में मेरे पापो को धो मैं विश्वास करता हूँ या करती हूँ कि तु मेरे पापों के लिए कुरूस पर मारा गया बलिदान दिया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा तो जब हम ऐसा विश्वास करते हैं मित्रों तब हम परमेश्वर की दृष्टी में धनी होते हैं और हम वो मुर्ख धनी के समान नहीं है जो अपना सब कुछ सामने रख करके कहा खा पी और चैन से रहे नहीं अरे आत्मिक जीमन का क्या है उसका क्या होगा पैसों से उध्धार नहीं मिलता मेरे दोस्तों सिर्फ उध्धार मिलता है तो प्रभुई शुमसी के बलिदान से जब हम उसको ग्रहन करते हैं विश्वास के दौरा तो मैं जो विश्वासी नहीं हैं उनके लिए ये पहला लेसन दूसरा लेसन ये है कि हम जो मसीही है अपना धन जो भी परमिश्वर आपको दिया है हम दूसरों के साथ बाटें विश्वर करके हमारे कितने ऐसे मसीह भाई बैन है जिनको पैसों की जरूरत है आप उनके बैग में उनके परस में पैसा डाल सकते हैं उनको बिना बताएं और परमिश्वर से प्रार्त्मा कर सकते हैं इनकी अगवाई कर इस भाई की अगवाई कर इस भाई को आशिश्वर दे और अगर किसी को पैसों की जरूरत है तो आप अपने जो धन परमिश्वर ने आपको दिया है उसको आप दूसरों के साथ बाटे इससे क्या होगा परमेश्वर आपको आशिस देगा और आप परमेश्वर की दृष्टी में एक धनवान वक्ती होंगे क्योंकि लिखा हुआ है यदि हम पैसों से प्रेम करते हैं तो हम मुर्ख धनी बनेंगे मैं फिर से वो भाग आपके लिए सामने पढ़ूंगा लुका रजी सुसमाचार उसका ग्यारा अध्याए और ग्यारा नी माफ करना बारा अध्याए और तेरा पज़ से फिर भीर में से किसी एक ने उससे कहा हे गुरू मेरे भाई से क्या है कि पिता की संपती मेरे साथ बाट ले उसने उनसे कहा हे मनुष्य किसने तुझे तुझे तुम्हारा न्याई या बटवारा होने देने के लिए नियुक्त किया है और उसने उससे कहा चोकस रहो और हर प्रकार के लोब से अपने आपको बचाए रखो क्योंकि किसी का जीवन उसकी संपती से बहुगमुली नहीं है कितना अच्छा शब्द है इस पर आप ध्यान दीजिए फिर आगे हम देखते हैं उसने उनसे एक दिश्टांत कहा किसी धर्वान की भुमी में बहुत उपज हुई तब वो अपने मन में विचार करने लगा मैं क्या करूँ क्योंकि मेरे पास तो इतनी भी जगा नहीं जहां पर यह सब उपज रख सकूँ उसने अपने मन में कहा मैं यह करूँगा अपनी बखारिया थोड़ कर उनको बड़ी बनाऊंगा और वहां अपना सबन और संपती रखूँगा और अपने प्राण से कहूँगा कि प्राण तेरे पास बहुत वर्षों के लिए बहुत संपती है चैन से खा पी सुक से रह परन तू पीछे से आवाज आती परमेश्वर ने उससे खा हे मुर्क इसी रीद रात यदि तेरा प्राण तू से लिया जाएगा तब जो तूने खटा किया है वो किसका होगा ऐसा ही वो मनुष्य है जो अपने लिए धन तो बटोरता है परन तू परमेश्वर की दृष्टी में धनी नहीं है परमेश्वर की दृष्टी में तो अपना धन का सही उप्योग करके दुसरों के काम के लिए चर्च के कारी के लिए पास्टर के कारी के लिए मसी कारी के लिए गरीब जो है विद्वाओं जो है उनके कारियों में अपना हाथ बटाएं अपना धन दे परमेश्वर आपको स्वर्ग में और आशिश देगा इश्व मसी ने एक बार कहा था अगर तुमने भूकों को खाना खिलाया और जो नंगी है अगर उनको कपड़े पहना है तो तुमने मेरे लिए किया आएए हम प्रभू की सेवा इसी प्रकार से करें